हेलो फ्रेंड्स, मैं आप सभी का अपने YouTube channel journey with Vijay Kumar Shrivastav में स्वागत करता हूं। आज का मेरा प्रेजेंटेशन टाइटल है विभिन्न प्रकार से फसलों का वर्गीकरण। प्रेजेंटेशन से पहले मैं अपने बारे में संक्षिप्त जानकारी देना चाहूँगा। मेरा नाम विजय कुमार श्रीवास्तव, मैंने G B Pant University of Agriculture and Technology से Agronomy सब्जेक्ट से M.Sc किया है and presently I am working as a seed professional in seed industry and associated with one of the M N C. तो चलिए अब हम अपने प्रेजेंटेशन की ओर चलते हैं। सबसे पहले हम फसल की परिभाषा के बारे में अध्ययन करेंगे। पौधों के ऐसे समूह जिसको मनुष्य किसी रूप में अपने उपयोग के लिए उगाता है और जो मनुष्य की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण स्थान रखता है उसे फसल कहते हैं। दूसरे शब्दों में आर्थिक महत्व वाले पौधों का ऐसा समूह जो किसी निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में उगाया गया हो उसे फसल कहा जाता है। इंग्लिश में देखें तो crop refers to plants sown and harvested by man for economic purpose और crop is defined as assembly और aggregates of useful plant which man can know how to use. फसलें मनुष्य को भोजन, कपड़ा, ईंधन, औषधि, लकड़ी, मसाले इत्यादि प्रदान करती ही हैं। इसके साथ साथ फसलों के द्वारा पशुओं तथा पक्षियों के लिए चाना दाना मीन्स एनिमल फीड इत्यादि प्राप्त होते हैं। फसलों के द्वारा बहुत से उद्योगों के लिए कच्चा माल भी प्राप्त होता है, जैसे कि चीनी उद्योग, शुगर इंडस्ट्री, कागज उद्योग, पेपर इंडस्ट्री, कपड़ा उद्योग, textile industry, tea industry means चाय उद्योग। फसलों का सबसे महत्वपूर्ण कार्य वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड लेना तथा ऑक्सीजन एवं ऊर्जा मनुष्यों को प्रदान करना है। ऑक्सीजन के बिना प्राणियों का जीवन संभव नहीं है। विश्व के सभी प्राणियों का जीवन प्रत्यक्ष एवं परोक्ष रूप में हरे पौधों पर निर्भर करता है। यदि धरती से समस्त वनस्पतियां नष्ट हो जाए तो कुछ समय बाद धीरे-धीरे सभी समाप्त हो जाएंगे। फसलों का वर्गीकरण उनके जीवन चक्र, उपजने की ऋतु, उपयोग इत्यादि विभिन्न आधारों पर किया जा सकता है, जिसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। पहला आधार है ऋतुओं के आधार पर फसलों का वर्गीकरण, Classification of crops on the basis of season. फसलों के वितरण पर जलवायु का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। फसलों का अंकुरण, वृद्धि एवं पकने के लिए निश्चित तापमान, वातावरण की आर्द्रता, वायु वेग, वर्षा की प्रचंडता एवं समय आदि पर निर्भर करता है। ऋतुओं के आधार पर फसलों को हमारे देश में तीन वर्गों में विभाजित किया गया है, जैसे कि पहला है खरीफ। खरीफ ऋतु में वातावरण में ऊंचा तापमान एवं आर्द्रता पाई जाती है। बरानी अर्थात जिन भूमि में सिंचाई के साधन उपलब्ध नहीं होते हैं वहां पर वर्षा आरंभ होने पर फसलों की बुआई जून जुलाई में करते हैं। सिंचित क्षेत्र में जुताई पाटा करके वर्षा के कुछ समय पूर्व ही फसल बोई जाती है, जैसे कि धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंगफली, उड़द, जूट, कपास, लोपिया इत्यादि इस वर्ग की मुख्य फसलें हैं। दूसरी सीजन है रबी सीजन के क्रॉप्स। इस वर्ग की फसलों को अंकुरण एवं प्रारंभिक वृद्धि के लिए ठंडी जलवायु एवं अल्प प्रकाश काल means short day photo period की आवश्यकता होती है। इनके पकने के लिए अधिक तापमान के साथ ही दीर्घ प्रकाश काल लॉन्ग डे फोटो पीरियड की आवश्यकता होती है। ये फसलें अक्टूबर नवंबर में लगाई जाती हैं, जैसे कि गेहूं, जौ, चना, मटर, मसूर, सरसों, लाही, आलू, जई, बरसीम इत्यादि।
और जो तीसरी प्रकार की फसल है गर्मी की फसलें, summer crops. इस वर्ग की फसलें अधिक तापमान एवं अधिक प्रकाश काल में वृद्धि करती हैं। इन फसलों में सूखा, गर्म हवा एवं लू सहने की क्षमता पाई जाती है। इन फसलों को फरवरी मार्च में लगाया जाता है, जैसे कि धान, मूंग, उड़द, खरबूजा, तरबूजा, सूरजमुखी, लोबिया इत्यादि। फसलों के वर्गीकरण का दूसरा आधार है जीवन चक्र के आधार पर, means classification of crops on basis of life cycle. फसलें अपना पूर्ण वृद्धि एवं विकास में जितना समय लेंगी उसके आधार पर इन्हें तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला है एक वर्षीय मीन्स annual crops. इस वर्ग की फसलें अपना जीवन चक्र एक साल या इससे कम समय में पूरा कर लेती हैं। इस समय अवधि में उगने से लेकर पकने तक का समय सम्मिलित है। और इस वर्ग की फसलें हैं जैसे कि धान, गेहूं, ज्वार, बाजरा, उड़द, मूंग, चना, मसूर, सोयाबीन, सरसों, पालक इत्यादि। दूसरी प्रकार की फसल है द्विवर्षीय फसलें मीन्स biennial crops. इस वर्ग की फसलें प्रथम वर्ष में अपना वानस्पतिक वृद्धि करती हैं, मीन्स वेजिटेटिव ग्रोथ होता है, और दूसरे वर्ष में पौधों में फूल एवं फल तथा बीज तैयार होते हैं, मीन्स दूसरे साल में उनका रिप्रोडक्टिव ग्रोथ होता है। इस प्रकार से ये अपना जीवन चक्र दो साल में पूरा कर लेती हैं। और इस वर्ग के फसलें हैं जैसे कि शुगर बीट, चुकंदर एंड अनियन, प्याज इत्यादि। तीसरे प्रकार की फसल है बहुवर्षीय फसलें मीन्स perennial crops. इस वर्ग की फसलें अपना जीवन चक्र दो साल या अधिक समय में पूरा करती हैं। ये अनेक वर्षों तक जीवित रहती हैं। साथ ही एक वर्षीय द्विवर्षीय फसलों के समान फूल एवं फल तथा बीज तैयार होने के बाद भी इनका जीवन चक्र जारी रहता है। और जैसे कि क्रॉप्स हैं नेपियर ग्रास, रिजका इत्यादि। फसलों के वर्गीकरण का तीसरा आधार है आर्थिक महत्व के आधार पर, means classification on the basis of economic importance. इस वर्गीकरण को सस्य वर्गीकरण मीन्स एग्रोनॉमिक क्लासिफिकेशन भी कहा जाता है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण वर्गीकरण है एवं इसमें फसलों को उनके उपयोग के आधार पर विभिन्न प्रकार से विभाजित किया गया है। जैसे कि पहला है अनाज की फसलें या धान्य फसलें, इन्हें हम cereals क्रॉप्स बोलते हैं। इस वर्ग की फसलों के दाने अनाज के रूप में खाने के उपयोग में लाए जाते हैं। इनका वनस्पतिक अंग पशुओं को खिलाने के काम में आता है। इसके अंतर्गत आने वाली फसलों में धान, गेहूं, जौ के अलावा मिलेट्स, मक्का, ज्वार, बाजरा एवं कुछ छोटे मिलेट्स यानी माइनर मिलेट्स और स्मॉलर मिलेट्स जैसे कि सावा, कोदो, चीना, ककून, मड़ुआ एवं कुटकी इत्यादि फसलें आती हैं। दूसरी फसल है दलहनी फसलें मीन्स पल्सेस एवं लेग्यूम क्रॉप्स। इन फसलों के दाने एवं बीज को प्रोटीन का मुख्य स्रोत के रूप में प्रयोग किया जाता है। इन्हें दाल पल्स के रूप में खाया जाता है। इसके अंतर्गत आने वाली फसलें अरहर, चना, मूंग, उड़द, मसूर, मटर, खेसारी इत्यादि फसलें आती हैं। तीसरी फसल है तिलहनी फसलें मीन्स ऑयल सीड क्रॉप्स। इस वर्ग में कुछ अदलहनी एवं दलहनी फसलें आती हैं जिनके दाने एवं बीज तेल के प्रमुख स्रोत हैं। इस वर्ग में आने वाली फसलें राई, सरसों, तीसी, कुसुम, मूंगफली, तिल, अरंडी, सोयाबीन, सूरजमुखी इत्यादि आते हैं।
चौथी फसल है रेशे वाली फसलें मीन्स फाइबर क्रॉप्स। इस वर्ग की फसलों को जीवन उपयोगी वस्तुएं जैसे कि कपड़ा, रस्सा, बोरे, टाट, रेशा इत्यादि प्राप्त करने के लिए यूज किया जाता है। और आने वाली फसलें हैं कपास, जूट, पटसन एंड सनई इत्यादि। पांचवी फसल है चारे की फसलें मीन्स फॉरेस्ट क्रॉप्स। इसके अंतर्गत आने वाली फसलों को केवल चारा प्राप्त करने के लिए उगाया जाता है। इनका प्रयोग हरे एवं सूखे चारे के रूप में करते हैं। इस वर्ग में बाजरा, कुल्थी, ग्वार, मक्का, बरसीम, नेपियर, जई, जौ, लोबिया, नेपियर घास, गिनी ग्रास इत्यादि आती हैं। आर्थिक आधार पर वर्गीकरण की छठी फसल है शर्करा की फसलें मीन्स शुगर क्रॉप्स। इन फसलों के तने एवं जड़ में शर्करा संग्रहित रहती है, जिससे बाद में चीनी तैयार करते हैं। और इसमें आने वाली फसलें हैं गन्ना एवं चुकंदर, जो कि प्रमुख फसलें हैं। सातवीं फसल है सब्जी वाली फसलें मीन्स वेजिटेबल क्रॉप्स। इन फसलों की परिवर्तित जड़ों तथा तनों के साथ पत्तों को खाने के लिए उपयोग में लाया जाता है, जैसे कि आलू, प्याज, बैंगन, भिंडी, मूली, नेनुआ, परवल, टिंडा, बोदी, सलजम, मेथी, पालक, धनिया इत्यादि। आठवीं फसल है उत्तेजक फसलें यानी stimulant crops. इन फसलों के प्रयोग से शरीर में उत्तेजना आती है, जैसे कि तंबाकू, चाय, कॉफ़ी इत्यादि उत्तेजक फसलें हैं। नौवीं फसल है जड़ तथा कंद वाली फसलें means root and tuber crops. इन फसलों की परिवर्तित जड़ों तथा तनों को खाने के लिए उपयोग में लाया जाता है। और आने वाली फसलें हैं आलू, शकरकंद, चुकंदर, गाजर, मूली, शलजम इत्यादि। आर्थिक आधार पर दसवीं फसल है मसाले वाली फसलें, जिन्हें हम कंडीमेंट क्रॉप्स बोलते हैं। इन फसलों को स्वाद एवं खुशबू के लिए मसाले, सब्जियों, अचार एवं कुछ खास पकवानों में प्रयोग में लाया जाता है। और इसके अंतर्गत आने वाली फसलें जैसे कि जीरा, धनिया, सौंफ, इलायची, हल्दी, अदरक, मेथी, मिर्च, लहसुन, प्याज, तेज़पत्ता इत्यादि फसलें हैं। आर्थिक एवं एग्रोनॉमिक बेसिस पर विभाजन की ग्यारहवीं फसल है औषधीय फसलें मीन्स मेडिसिनल क्रॉप्स। इन फसलों के तने, जड़, पत्तों तथा पंचांग का प्रयोग औषधि उत्पादन में किया जाता है, जैसे कि तुलसी, मेंथा, पिपरमिंट, पुदीना, इसबगोल, एंटीमिसिया, कालमेघ, ग्वारपाठा या धृत कुमारी इत्यादि। और सर्पगंधा, अश्वगंधा, गिलोय, आंवला, हर्रे, बहेड़ा, धतूरा इत्यादि फसलों को उपयोग औषधि के रूप में किया जाता है। बारहवीं फसल है फल वाली फसलें मीन्स फ्रूट क्रॉप्स। इन फसलों में पुष्प के अंडाशय के अतिरिक्त पुष्प के अन्य भागों से भी फलों का विकास होता है, जैसे कि आम, अमरूद, लीची, कटहल, जामुन, सेब, नाशपाती, अनार, नारियल, केला, नारंगी, मौसमी, अंगूर, अनानास, खरबूज, तरबूज, सिंघाड़ा, पपीता, बेर, खीरा, ककड़ी इत्यादि फसलें। उसके बाद तेरहवीं फसल है रोपस्थली फसलें मीन्स प्लांटेशन क्रॉप्स। इस वर्ग की अधिकांश फसलों के अर्क एवं गुदे के प्रयोग से शरीर में उत्तेजना आती है। इसके अंतर्गत मुख्य फसलों के तौर पर चाय, कॉफ़ी, कोक जिसे चॉकलेट बनाई जाती है इत्यादि तथा रबड़ की फसलें हैं।
फसलों के वर्गीकरण का चौथा आधार है वनस्पति के आधार पर, means classification based on botanical family. फसलों के वर्गीकरण वनस्पति के आधार पर विभिन्न रूपों में किया गया है। जैसे कि पहला है घास परिवार मीन्स ग्रेमिनी फैमिली। इसके अंतर्गत आने वाली फसलें हैं धान, गेहूं, जौ, ज्वार, बाजरा, मक्का, गन्ना इत्यादि। दूसरी फसल है दलहन परिवार मीन्स लेगुमिनेसी फैमिली, जिसके अंतर्गत मटर, चना, मूंग, मसूर, उड़द, अरहर, सोयाबीन, सनई, ढैंचा, लोबिया इत्यादि फसलें। तीसरी फसलें हैं सरसों परिवार की फसलें मीन्स क्रूसीफेरी फैमिली की फसलें, जिसमें कि सरसों, राई, तोरई इत्यादि मुख्य फसलें हैं। इन चौथी फसलें हैं कपास परिवार की फसलें, जैसे कि मालवेसी फैमिली, इसमें कपास, पटसन इत्यादि फसलें आती हैं। पांचवी प्रकार की फसलें हैं आलू परिवार की फसलें मीन्स सोलेनेसी फैमिली वाली क्रॉप्स। इस फसल के अंतर्गत आने वाली फसलें आलू, टमाटर, बैंगन, तंबाकू इत्यादि फसलें हैं। और छठी क्रॉप्स हैं, छठी फसलें हैं जूट परिवार की फसलें मीन्स टिलिएसी फैमिली। जूट इस कुल की मुख्य फसल है। इसके बाद सातवीं प्रकार की फसलें हैं अलसी परिवार की फसलें लिनिएसी फैमिली। इसके अंतर्गत आने वाली फसलों में अलसी या तीसी मुख्य फसल है। आठवीं फैमिली है सूरजमुखी परिवार की फसलें, जैसे कि कंपोजिटी फैमिली, और सूरजमुखी इसकी मुख्य फसल है। नौवीं प्रकार की फसलें हैं रेंडी या अरंडी यूफोरबिएसी फैमिली, और अरंडी इस परिवार की मुख्य फसल है। इसके बाद दसवीं प्रकार की फसलें हैं चुकंदर परिवार की फसलें चिनोपोडियसी ग्रुप, चुकंदर इस परिवार की प्रधान फसल है। ग्यारहवीं प्रकार की फसलें हैं कद्दू परिवार की फसलें मीन्स कुकुरबिटेसी फैमिली। इसके अंतर्गत आने वाली फसलों में कद्दू, करेला, खीरा, काकड़ी, खरबूजा, परवल इत्यादि फसलें आती हैं। बारहवीं प्रकार की फसलें हैं प्याज परिवार वाली फसलें लिलिएसी फैमिली। इसके अंतर्गत आने वाली फसलों में प्याज, लहसुन इत्यादि मुख्य फसल है। तेरहवीं प्रकार की फसल है गाजर परिवार मीन्स अम्प्लिफेरी फैमिली। इसके अंतर्गत आने वाली फसलों में गाजर, सौंफ, जीरा, धनिया इत्यादि मुख्य फसलें हैं। फसलों के वर्गीकरण का पांचवा आधार है फसलों के विशेष उपयोग के आधार पर means classification on the basis of special use of crops. फसलों के विशेष उपयोग के आधार पर उन्हें निम्नलिखित वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला है नकदी फसलें मीन्स कैश और कमर्शियल क्रॉप्स। इस वर्ग की फसलों को इसलिए उगाया जाता है कि इसे बेचकर किसान अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए तुरंत धन जमा कर सके, जैसे कि आलू, गन्ना, कपास, तंबाकू, मिर्च इत्यादि। दूसरी प्रकार की फसल है अंतर्वर्ती फसलें मीन्स कैच क्रॉप्स। जब मुख्य फसल असफल सिद्ध होती हो तब आकस्मिक रूप से ऐसी फसलें आगामी दूसरी मुख्य फसल को पकड़ने के लिए, कैच करने के लिए उगाई जाती हैं। बुआई के बीच किसी कारण खेत अधिक समय तक खाली रहता है तो उस बीच कम अवधि में तेजी से तैयार होने वाली फसलों को भी उगाया जाता है, जिसे अंतर्वर्ती फसल कहते हैं, जैसे कि मूंग, उड़द, सावा, चीना, तोरई इत्यादि।
विशेष उपयोग के आधार पर तीसरी फसल है सुरक्षा, सीमा या रोधी फसलें, जिसे हम इंग्लिश में गार्ड क्रॉप्स और बॉर्डर क्रॉप्स या बैरियर क्रॉप्स बोलते हैं। कुछ फसलें खेत के बॉर्डर सीमा के रूप में या जंतुओं से सुरक्षा के लिए मुख्य फसल के चारों ओर बॉर्डर के रूप में उगाई जाती हैं। रोधी फसलें हवा की गति को भी कम करती हैं, जैसे कुसुम, सैफ्लावर की फसल। ऐसी फसलें प्राय कांटेदार होती हैं। चने के खेत के चारों ओर कुसुम फसल इसी उद्देश्य से लगाई जाती है। चौथी क्रॉप है कीट आकर्षक फसलें, जिसे हम ट्रैप क्रॉप्स बोलते हैं। मुख्य फसल को कीटों से बचाने के लिए इसी फसलों को उसके चारों तरफ लगाकर मृदा जनित सॉइल बॉर्न हानिकारक जीव जैसे परजीवी, खरपतवार या कीट पतंग को फंसाया जाता है, जिस पर मुख्य फसल वाले कीड़े आक्रमण करते हों। जैसे मुख्य फसल कपास के चारों तरफ भिंडी लगाकर कॉटन रेड बग का नियंत्रण किया जाता है। तंबाकू में औरबंकी का आलू परिवार के पौधों द्वारा नियंत्रण किया जाता है। लाल गेंदा फूल के पौधों द्वारा टमाटर या फूल गोभी में डायमंड ब्लैक मॉथ का नियंत्रण किया जाता है। विशेष उपयोग के आधार पर पांचवी फसल है आवरण फसलें, जिन्हें हम कवर क्रॉप्स बोलते हैं। इस प्रकार की फसलें भूमि को अच्छी तरह से ढक लेते हैं, जिससे पानी एवं हवा से होने वाली अपरदन या क्षरण से बचाव हो पाता है। इसी फसलों की वानस्पतिक वृद्धि तेजी से होती है और मिट्टी के ऊपर एक आवरण बनाती हैं। इसकी जड़ें मिट्टी में जाल की तरह फैल जाती हैं, जिससे वर्षा एवं हवा के कारण मिट्टी का कटाव कम होता है। इसके अंतर्गत आने वाली फसलें मूंग, उड़द, सोयाबीन, लोबिया, मूंगफली, शकरकंद एवं पैरा घास इत्यादि आती हैं। छठी फसल है ऊर्जा फसलें, जिन्हें हम एनर्जी क्रॉप्स बोलते हैं। तरल ऊर्जा प्राप्त करने के लिए इथेनॉल एवं एल्कोहल की खेती की जाती है, जैसे कि क्रॉप्स जेट्रोफा, मक्का, आलू, टेपियोका और गन्ना इत्यादि। सातवीं प्रकार की फसल है काष्ठ फसलें, जिन्हें हम वुड क्रॉप्स बोलते हैं। काष्ठ का निर्माण जिम्नोस्पर्म एवं द्विबीजपत्री पौधों के स्तंभों मैकेम्बियम की सक्रियता से उत्पादों काष्ठ सबसे महत्वपूर्ण है। इनका उपयोग ईंधन, फर्नीचर, भवन निर्माण तथा कागज एवं रेयान इंडस्ट्री में किया जाता है। इसके अंतर्गत काष्ठ से फाइबर, कागज, स्नेहक, मोटर गाड़ियों के तले, साबुन, पशु आहार एवं अन्य लाभदायक वस्तुएं भी प्राप्त होती हैं। काष्ठ के मुख्य पौधे हैं जैसे कि शीशम, साल, सागौन, गम्हार, कटहल, काला सिरस, तून, पापेलस, आम, जामुन, अखरोट, सहतूत, विलो इत्यादि फसलें इसके अंतर्गत आती हैं। विशेष उपयोग के आधार पर आने वाली आठवीं फसल है हरी खाद की फसलें, जिन्हें हम ग्रीन मैन्योर क्रॉप्स बोलते हैं। हरी खाद की फसलों के कुछ समय तक उगाने के बाद नत्रजन यानी नाइट्रोजन की बचत के लिए मिट्टी में दबा दिया जाता है, उनकी जुताई कर दी जाती है। दलहनी फसलों को ही अधिकतर हरी खाद के रूप में उपयोग में लाया जाता है और इसके अंतर्गत आने वाली फसलें जैसे कि सनई, ढैंचा, मूंग, उड़द, लोबिया इत्यादि फसलें हैं। इन फसलों को जब ये फ्लोरिंग स्टेज में आती हैं उस केस में ही इनको ज़मीन में जुताई कर दिया जाता है, जिसके बाद इनके डिकम्पोजिशन से मृदा में नाइट्रोजन इत्यादि की उपलब्धता होती है और इससे भूमि की उर्वरता शक्ति में काफ़ी वृद्धि होती है। फसलों की वर्गीकरण का छठा आधार है परिस्थिति के आधार पर, means classification of crops on the basis of ecology. इन फसलों के पौधों की बाहरी एवं आंतरिक संरचना पर इनके वातावरण का प्रभाव होता है। पौधों में स्वयं को वातावरण में समायोजन करने की सामर्थ्य होती है, जिसे अनुकूलन एडेप्टेशन की क्षमता बोलते हैं। अनुकूलन का तात्पर्य पौधों के विशेष बाहरी एवं आंतरिक संरचनाओं के विकास से है, जिससे वातावरण विशेष में पौधों में वृद्धि करने, फलने फूलने तथा प्रजनन के लिए पूर्ण क्षमता प्राप्त हो जाती है और वे अपना जीवन चक्र पूरा कर लेते हैं। फसलों के पारिस्थितिकी के आधार पर उन्हें कई वर्गों में विभाजित किया, किया गया है, जैसे कि पहला है जलोद्भिद फसलें मीन्स हाइड्रोफाइट्स क्रॉप्स। ये फसलें बहुत अधिक पानी वाली जगहों पर पाई जाती है। इनके कुछ भाग तथा जड़, प्रकंद आदि पानी के संपर्क में रहते हैं और इसके अंतर्गत आने वाली फसलें सिंघ-, सिंघाड़ा, कमल इत्यादि। दूसरी फसल है शुष्कोद्भिद फसलें मीन्स जीरोफाइट क्रॉप्स। ये फसलें बहुत ही शुष्क वातावरण एवं भूमि में पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में या तो पानी कम होता है अथवा होता ही नहीं है। नागफनी, घी ग्वार इसके एग्जाम्पल्स हैं। पारिस्थितिक एवं इकोलॉजिकल बेसिस पर वर्गीकरण की तीसरी क्रॉप्स है मध्यावधि फसलें मीन्स मीजोफाइट क्रॉप्स। ये फसलें सामान्य वातावरण एवं भूमि में पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में ना तो पानी कम होता है न ही प्रकाश की कमी होती है। और इसके अंतर्गत आने वाली फसलों में धान, गेहूं, आम, चना, सरसों, शीशम, गुलाब इत्यादि फसलें हैं। चौथी फसल है लवणाद्भिद फसलें मीन्स हेलोफाइट क्रॉप्स। ये फसलें विशेष वातावरण एवं भूमि में पाए जाते हैं। इन क्षेत्रों के जल एवं पानी में sodium chloride, magnesium chloride, magnesium sulphate जैसे लवण की अधिकता होती है। मुंबई, केरल, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूहों के समुद्र तटीय वेलांचली अनुप वनों, जिसे हम लिटोरल स्वैम्प भी बोलते हैं, इनके मैनग्रोव वनस्पति इनके एग्जाम्पल्स हैं। फसलों के वर्गीकरण का सातवां आधार है कृषि महत्व के आधार पर means classification on the basis of agricultural importance. बीज आकार, फसल की जल मांग, मृदा उर्वरता, जड़ों के बढ़ाव आदि के आधार पर किसानों के हित में इस वर्गीकरण को किया गया है। तो पहला आधार है बीज का आकार मीन्स सीड साइज बेसिस। बुआई की गहराई का संबंध बीज के आकार से होता है। मोटे बीज अधिक गहराई एवं छोटे बीज कम गहराई एवं नमी पर बोए जाते हैं। इस आधार पर फसलों को तीन वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला है छोटी बीज वाली फसलें, स्मॉल सीड साइज क्रॉप्स, जैसे कि गोभी, बरसीम, सरसों। दूसरा है मध्यम आकार के बीज वाली फसल means medium seed size crops, जैसे कि गेहूं, जौ, धान, जई, ज्वार। तीसरी है बड़े बीज वाली फसलें, लार्ज साइज सीड क्रॉप्स, जैसे कि मक्का, मटर, चना, कपास, अरंडी इत्यादि।
दूसरा आधार है जड़ों की गहराई के आधार पर, on the basis of depth of roots. मिश्रित खेती एवं फसल चक्र में फसलों के चयन में अलग अलग गहराई से पोषक तत्वों एवं नमी के अवशोषण के आधार पर फसलों का चयन किया जाता है। कम गहराई वाली फसल के साथ ज़्यादा गहरी जड़ वाली फसल को फसल चक्र में रखकर बेहतर नमी एवं पोषक तत्व प्रबंधन प्राप्त होता है। जड़ों के आधार पर फसलों का वर्गीकरण दो भागों में किया जा सकता है। पहला है उथली जड़ वाली फसलें, सेलो रूटेड क्रॉप्स, जैसे कि धान, गेहूं, मक्का, जौ। और दूसरी फसलें हैं गहरी जड़ वाली फसलें, मीन्स डीप रूटेड क्रॉप्स, जैसे कि अरहर, कपास, जौ, ज्वार इत्यादि। कृषि के महत्व के आधार पर वर्गीकरण का तीसरा आधार है जड़ों पर ग्रंथियों के आधार पर, मीन्स नोड्यूल्स ऑन रूट्स। मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा में दलहनी फसलों का प्रयोग से वृद्धि होती है, क्योंकि इनकी जड़ों पर जीवाणुओं द्वारा ग्रंथियों का निर्माण किया जाता है जो वातावरण से नाइट्रोजन एकत्रित करती हैं एवं पौधों को आपूर्ति करती हैं। इस आधार पर फसलों को दो वर्गों में बांटा गया है। पहली है दलहनी फसलें, लेग्यूम क्रॉप्स, जैसे कि मटर, चना, मूंग, सनई, ढैंचा, जिसमें कि नाइट्रोजन की कम मात्रा की आवश्यकता होती है, क्योंकि इनकी जड़ों में ग्रंथियों में माइक्रोब्स होते हैं, जीवाणु होते हैं, जो कि वातावरण से नाइट्रोजन को एकत्रित करते हैं और पौधों को आपूर्ति करते हैं। दूसरी फसलें अदलहनी फसलें, नॉन लेग्यूम क्रॉप्स, जैसे कि गेहूं, धान, ज्वार, जिसमें उर्वरकों की अधिक आवश्यकता होती है। चौथा आधार है पानी की आवश्यकता के आधार पर, on the basis of water requirement. फसलों को जल की आवश्यकता के आधार पर विभिन्न वर्गों में विभक्त किया जाता है, जैसे कि अधिक पानी सहन करने वाली फसलें जैसे धान और सिंघाड़ा। दूसरी फसल है अधिक सिंचाई चाहने वाली फसलें जैसे गन्ना, आलू, सब्जियां एवं बरसीम। तीसरी है औसत सिंचाई वाली फसलें जैसे गेहूं की ऊंची टॉल वेराइटीज, मक्का, जौ, जई एवं लोबिया। चौथा कैटेगरी है कम सिंचाई चाहने वाली फसलें जैसे चना, मटर, अरहर, बाजरा एवं कपास। और पांचवी प्रकार की फसल है सूखा सहन करने वाली फसलें, ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप्स, जैसे कि ज्वार, ग्वार, बाजरा, कपास एवं सावा। कृषि महत्व के आधार पर फसलों के वर्गीकरण का पांचवा आधार है मृदा समूह एवं मृदा बनावट के आधार पर, means on basis of soil texture and soil pH. मृदा समूह एवं मृदा करणों के गठन टेक्सचर के आधार पर भी विभिन्न फसलों को विभिन्न वर्गों में रखा जाता है। जैसे कि पहला है मटियार भूमि की फसलें, क्रॉप्स ऑफ हैवी सॉइल्स, जैसे कि धान, कपास, चना। दूसरी बेसिस है दोमट भूमि की फसलें, जैसे कि क्रॉप्स ऑफ लोमी सॉइल्स। इसमें इस प्रकार की भूमि में सभी प्रकार की फसलों को उगाया जा सकता है। तीसरी फसलें हैं दोमट बलुआर भूमियों की फसलें, crops of sandy loamy soils, जैसे कि आलू, गाजर, शलजम, मूली, चुकंदर एवं शकरकंद। चौथी प्रकार की फसलें रेतीली भूमियों की फसलें, क्रॉप्स ऑफ सैंडी सॉइल्स, जैसे कि खरबूजा एवं तरबूज। पांचवा आधार है ऊसर भूमियों की फसलें, जैसे कि क्रॉप्स ऑफ ऊसर सॉइल्स, जिसके अंतर्गत धान, चुकंदर, कपास, जौ, बरसीम, गोभी की फसलें आती हैं। छठे प्रकार की फसलें अम्लीय भूमि की फसलें, क्रॉप्स ऑफ एसिडिक सॉइल्स, जैसे कि राई।
सातवां आधार है मृदा कटाव, सॉइल इरोजन के आधार पर। मृदा कटाव के रोकने के आधार पर फसलों को वर्गीकरण दो भागों में किया गया है, जैसे कि मृदा कटाव के बढ़ाने वाली फसलें जैसे कि मक्का, सरसों, अरंडी, अरहर, क्योंकि इसमें फसलों के जो दूरी है, फसलों के जो उनके रो रो स्पेसिंग है उनका काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसके कारण कटाव के चांस ज़्यादा रहते हैं। और दूसरी है मृदा कटाव को घटाने वाली फसलें जैसे कि मूंग, लोबिया, गेहूं, जौ, जो कि काफ़ी नज़दीक नज़दीक लगाई जाती हैं और ये ज़मीन को घेर के रखती हैं, पूरी तरह से कवर करती हैं, जिससे कटाव के चांस कम रहता है। फसलों के वर्गीकरण का आठवां आधार है जातियों के आधार पर। फसलों की जातियों का वर्गीकरण, Classification of crop Varieties. फसलों की जातियों का वर्गीकरण शस्य उत्पादन में महत्वपूर्ण होता है। फसल चक्र, पानी, मृदा, जलवायु, रोग तथा कीटों आदि की समस्या को ध्यान में रखकर फसल की जाति विशेष का चुनाव करके अधिक पैदावार ली जा सकती है। कुछ विशेष बातों के आधार पर फसलों की जातियों का वर्गीकरण विभिन्न प्रकार से किया जाता है, जैसे कि पहला संकरोज हाइब्रिड विगर के आधार पर, जिसके अंतर्गत संकरित किस्में हाइब्रिड वैरायटीज और असंकरित किस्में नॉन हाइब्रिड वैरायटीज आती हैं। दूसरा है उपयोगिता के आधार पर, यूटिलिटी के आधार पर जातियों का वर्गीकरण, जिसमें के अंदर चारे की किस्में आती हैं फॉडर वैरायटीज। दूसरा है अनाज की किस्में ग्रेन वैरायटीज, और तीसरा है अन्य उपयोग की किस्में अदर वैरायटीज। फसलों की जातियों का वर्गीकरण का तीसरा आधार उपज यील्ड के आधार पर, अधिक उपज देने वाली किस्में जैसे हाई यील्डिंग वैरायटीज। दूसरा है औसत उपज देने वाली किस्में मीडियम यील्डिंग वैरायटीज, और तीसरा है कम उपज देने वाली किस्में जैसे कि लो यील्डिंग वैरायटीज। चौथा आधार है मृदा उर्वरता सॉइल फर्टिलिटी के आधार पर, निम्न उर्वरा मृदा की किस्में लो फर्टिलिटी वैरायटीज। दूसरा है औसत उर्वरा भूमि की किस्में मीडियम फर्टिलिटी वैरायटीज, और तीसरा है उच्च उर्वर भूमि की किस्में हाई फर्टिलिटी वैरायटीज। फसलों की जातियों को वर्गीकरण का पांचवा आधार है अवधि ड्यूरेशन के आधार पर, जिसमें कि अगेती किस्में अर्ली वैरायटीज, मध्यम किस्में मीडियम ड्यूरेशन वैरायटीज और तीसरी पिछेती किस्में आती हैं लेट वैरायटीज। वर्गीकरण का छठा आधार रोग डिजीज के आधार पर, जिसके अंतर्गत रोग अवरोधी जातियां डिजीज रेजिस्टेंट वैरायटीज, दूसरा रोग से प्रभावित होने वाली जातियां डिजीज ससेप्टेबल वैरायटीज, और तीसरा रोग को सहन करने वाली जातियां डिजीज टॉलरेंट वैरायटीज। वर्गीकरण का सातवां आधार दाना झड़ने के आधार पर सेटरिंग बेसिस। पहला है दाना खेत में झड़ता है सेटरिंग वैरायटीज, दूसरा दाना नहीं झड़ता है नॉन सेटरिंग वैरायटीज। फसलों की जातियों का वर्गीकरण का आठवां आधार नमी के आधार पर ऑन बेसिस ऑफ मॉइस्चर, जिसमें कि पहला है सूखा सहन करने वाली जातियां डॉट ड्रॉट इंड्यूरिंग वैरायटीज, दूसरा है शुष्कता अवरोधी ड्रॉट रेजिस्टिंग वैरायटीज, तीसरा है शुष्कता प्रवाही ड्रॉट ससेप्टेबल वैरायटीज, और चौथा है जलमग्नता अवरोधी means resistant to water logging.
जातियों के वर्गीकरण का नवा आधार है वृद्धि और फैलाव के आधार पर, basis of growth and spreading, जिसके अंतर्गत पहला है फैलने वाली किस्में स्प्रेडिंग वैरायटीज, दूसरा है गुच्छेदार किस्में बंचिंग वैरायटीज, तीसरा है शीघ्र बढ़ने वाली वैरायटीज क्विक ग्रोइंग वैरायटीज, चौथा है धीरे धीरे बढ़ने वाली किस्में स्लो ग्रोइंग वैरायटीज। फसलों के वर्गीकरण का दसवां आधार ऊंचाई हाइट के आधार पर, जिसमें कि पहली है ऊंची किस्में टॉल वैरायटीज, दूसरी है अर्ध बौनी किस्में मीडियम ड्वार्फ वैरायटीज और तीसरी बौनी किस्में ड्वार्फ वैरायटीज। इसके साथ ही मेरा प्रेजेंटेशन विभिन्न प्रकार से फसलों का वर्गीकरण यहाँ पर समाप्त होता है। Thank you very much for your kind attention. See you again shortly. यहाँ पर मैंने अपने यूट्यूब चैनल डिटेल्स दिया है, JOURNEY WITH VIJAYKUMAR SHRIVASTAV, उसका लिंक प्रोवाइड किया है। आप सभी लोगों से आग्रह है, please visit the channel, subscribe it and provide your kind and valuable feedback for further improvements. Thank you.